राइडिंग बाइक इस लिए दिये हैं इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में हम कंपेर करेंगे R15 V3 के साथ RTR 164 V का तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को तो दोस्तों शुरू करते हैं पहले इंजिन डिस्प्लेस्मेंट से Apache RTR 164V का जो engine displacement है वो है 160cc whereas R15 V3 का जो engine displacement है वो है 155cc अब हम इसकी mileage की comparison करेंगे Apache हमें देता है 40 to 45 के range में mileage whereas R15 V3 हमें देता है 35 to 40 km per liter का mileage तो हम mileage की comparison में ये देख सकते हैं कि Apache RTR 164V थोड़ा सा आगे है Yamaha R15 V3 के comparison में हमने दोनों bike का ही video बनाया है जिसकी link हम दे देंगे description में और उपर आपको मिल जाएगा उसका link तो आप लोग वो video को भी check कर सकते हैं अब हम इसकी engine warranty का बात करेंगे तो हमें Apache RTR 160 में जो engine warranty मिलता है वो है 5 years whereas हमें R15 V3 में मिलता है 2 years हमारे information के मुताबिक और हम बात करेंगे इन दोनों के engine type का तो Apache RTR 160 में हमें मिलता है single cylinder four stroke OHC SI engine whereas R15 V3 में हमें मिलता है single cylinder four stroke four valve ASO 8C engine जो कि हमें power generate करके देगा RTR 160 के लिए 16.5 PS जो कि 8000 rpm generate करेगा और R15 V3 के लिए 19.3 PS जो कि 10,000 rpm generate करेगा और वहीं हम torque की भी comparison करेंगे तो हमें जो देखने को मिलता है कि वह RTR 160 में 14.8 Nm जेनरेट करता है जो कि 6,500 rpm देगा वैराज R15 जेनरेट करता है 15 Nm का torque जो कि देगा 8,500 rpm तो दोनों power और torque में दोनों में ही R15 V3 आगे है Apache RTR 160 से by 2000 rpm तो यहां पर straight और clear winner है हमारा R15 V3 तो power के बारे में जब हम बात करते हैं यह torque के बारे में जब हम बात करते हैं तो R15 no doubt winner रहता है जिसकी वज़ए से इसका जो speed है या फिर pickup है यह दोनों में ही थोड़ा advantage गेन करता है RTR 160 के comparison में यह थोड़ा fast है जल्दी pickup लेता है और compare अगर हम इसकी drag race भी करें तो हमें यह देखने को मिल जाएगा कि R15 V3 हलका आगे रहेगा compared to RTR 164 V अब riding posture की बात करें तो Yamaha R15 V3 में मुझे थोड़ा सा uncomfortable feel हुआ पर मैं आपको यह बता दू कि V2 के comparison में V3 का जो riding posture है वो काफी comfortable है पर RTR 164 V के साथ compare करें तो riding posture 648 164 V का काफी बैतर है R15 V3 से मुझे ऐसा लगा वहीं अगर मैं breaking का बात करूँ तो R15 V3 में हमें front और rear दोनों में मिलते हैं disc brake और इसका यह जो speed generate करता है उसके के हिसाब से इसकी breaking perfect है powerful है वहीं आर टेर 164 V का जो breaking है मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा और इसमें हमें front में मिलता है disc brake और rear में हमें मिलता है drum brake पर यहां और एक option रहता है जो की है मतलब जो पीछे drum brake है वहाँ पे आप drum के जगह पे disc लगा सकते हो मैंने डिस्क ब्रेक दोनों front और back दोनों में डिस्क ब्रेक के साथ टेस्ट राइड लिया था उसी के बिसिस में मैंने यह स्टेटमेंट दिया तो अब हम बात करते हैं fuel capacity का R15 V3 में हमें मिलता है 11 liters वहीं आर टेर 164 भी में हमें मिलता है 12 liters curve weight की बात करें तो Apache R164 V का जो curve weight है 143 kg वेराज R15 V3 का है 139 kg ground clearance की बात करें तो R15 V3 में हमें मिलता है 170 mm का ground clearance वहीं Apache R164 V में हमें मिलता है 180 mm का ground clearance tire type का बात करें तो हमें दोनों में मिलता है tubeless tires wheel size की बात करें तो दोनों का front और rear में हमें मिलता है 17 inches तो यहां पे दोनों bikes ने same रखा है सब कुछ अब हम बात करते हैं ABS का तो हमें दोनों में ABS नहीं मिलता है जो की एक disadvantage है ABS होना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि यह high pickup bikes है तो यहां हमें ABS नहीं मिलता है अब number of gears की बात करें तो आर्वान 5 V3 में हमें मिलता है 6 gears whereas RTR 164 V में हमें मिलता है 5 gears अब अगर looks की बात करें तो Apache RTR 160 का जो look है वह exactly copy है RTR 204 V का तो यह थोड़ा अलग हो सकता था वहीं पर R15 V3 inspired है R1 से हाँ पूरा R1 का copy नहीं है पर थोड़ा सा उसका हमें shadow देखने को मिलता है new R15 V3 में और अगर suspension की बात करें तो दोनों का ही suspension काफी बढ़िया है दोनों का ही suspension काफी improved है तो suspension की comparison में दोनों ही equal आता है तो अब अगर servicing का बात करें तो दोनों bike में after first month three months का interval में servicing मिलता है और जिसमें first five services free आता है आप लोगो like करे subscribe करे और comment करे आगे आप कौन सा बाइक का review चाते हैं या कौन सा स्कूटी का review जाते हैं या कौन सा गाड़ी का review चाते हम लोग कोशिश करेंगे कि आपका यह request पूरा करने का तो दोस्तों thank you for watching the video आप दोस्तों